Namashkar Dosto, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा Electrical Drawing पर है और ये Electrical Drawing का part 13 है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा हम एक MCC panel का ड्राइंग पढ़ना सीखेंगे। दोस्तों, ये जो हमारे पास MCC panel का ड्राइंग है, इसका जो पेज नंबर 1 है वहाँ से लेके पेज नंबर 7 तक जो ड्राइंग है उसको हमने ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। इसको हमने Electrical Drawing पार्ट 11 और पार्ट 12 में पढ़े थे। आज के इस वीडियो के द्वारा ये जो हमारा MCC panel का जो ड्राइंग है उसका जो पेज नंबर 8 है वहाँ से ड्राइंग को पढ़ना स्टार्ट करेंगे। दोस्तों, ये जो हमारा पेज नंबर 8 है, इस पेज नंबर 8 में एक स्टार्टर बनाया गया है जिसमें आपको पावर वायरिंग और कंट्रोल वायरिंग को दिखाया गया है। ये जो हमारा पावर वायरिंग और कंट्रोल वायरिंग है वो इस मोटर के लिए बनाया गया है। अब ये जो मोटर है इसको चालू और बंद करने के लिए यहाँ पे स्टार डेल्टा स्टार्टर बनाया गया है, यानी कि ये जो हमारा पावर वायरिंग और कंट्रोल वायरिंग है वो स्टार डेल्टा स्टार्टर का है। तो चलिए दोस्तों, इसको हम किस प्रकार से पढ़ेंगे उसको सीख लेते हैं। तो दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हमारा मोटर है वो 3 फेस का है, इसलिए इस मोटर को पावर सप्लाई देने के लिए यहाँ पे बस बार का इस्तेमाल किया गया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आर वाई बी और न्यूट्रल, यहाँ पे 4 बस बार है जिसमें से आर फेस, वाई फेस और बी फेस का इस्तेमाल किया गया है। न्यूट्रल फेस का इस्तेमाल नहीं किया गया क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो कोई वायर कनेक्ट नहीं है। अब ये जो हमारा बस बार है इसमें पावर सप्लाई कहाँ से आ रहा है यदि आपको मालूम करना है तो आप यहाँ पे लोकेशन देख सकते हैं। इस लोकेशन को किस प्रकार से देखते हैं उसको मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। चलिए एक बार और आपको बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे 2 डिजिट लिखा हुआ है पहले, यानी कि जीरो सेवन। ये जो दो पहला डिजिट है ये हमें पेज नंबर बताता है और ये जो दो लास्ट डिजिट है ये हमें लोकेशन बताता है, यानी कि ये यहाँ पर लिखा गया है जीरो सेवन, इसका मतलब है पेज नंबर 7। ये हमारा पेज नंबर 7 है, यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है 7। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है लोकेशन जीरो नाइन, यानी कि ये जो हमारा जीरो नाइन लोकेशन है इसके नीचे से जो पावर सप्लाई गई, यानी कि ये आर वाई बी फेज जो है हमारा वो अगले पेज पे चला गया। यहाँ पे भी मेंशन किया गया है zero eight slash zero two, यानी कि ये जो हमारा बस बार है वो पेज नंबर 8 और जीरो टू लोकेशन पे चला गया है, यानी, यानी कि यहाँ पे आ गया है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि आप किस प्रकार से लोकेशन को देखते हैं। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा मोटर है इस मोटर को जो पावर सप्लाई जाती है उसको चालू और बंद करने के लिए यहाँ पे एक MCCB लगाया गया है। अब ये जो हमारा MCCB है इसका नाम क्यू एट पॉइंट वन रखा गया है। अब ये जो MCCB है इसका रेटिंग 40 एम्पियर है और ये 3 पोल का MCCB है।
अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो एमसीसीबी था इसके आउटगोइंग टर्मिनल से पावर सप्लाई को कनेक्ट करके एक कॉन्टेक्टर में कनेक्ट किया गया है। अब ये जो कॉन्टेक्टर है इसका नाम यहाँ पे लिखा हुआ है सी एट पॉइंट वन और ये जो कॉन्टेक्टर इस्तेमाल किया गया है ये एम एन एक्स एटीन है और ए सी थ्री टाइप का है। और ये जो कॉन्टेक्टर है उसका करंट रेटिंग 18 एम्पियर है, आप यहाँ पे देख सकते हो। अब दोस्तों एक चीज़ और देखिएगा, यहाँ पे जो हमारा पावर सप्लाई आया है कॉन्टेक्टर में, उसके पहले यहाँ पे एक सीटी लगाया गया है। ये जो सिंबल आप देख रहे हैं ये सीटी का है। दोस्तों ये जो सीटी है इसके दोनों टर्मिनल से वहाँ से वायर को कनेक्ट करके एक अमीटर को कनेक्ट किया गया है। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो सीटी का इस्तेमाल किया गया है उसका रेशो यहाँ पे मेंशन किया गया है। दोस्तों यहाँ पे जो सीटी इस्तेमाल किया गया है इसका ratio sixty by five ampere है। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो कॉन्टेक्टर है इसके ऊपर में से भी पावर सप्लाई को लूप किया गया है, उसको लूप करके दूसरे कॉन्टेक्टर में कनेक्ट किया गया है। अब यहाँ पे जो कॉन्टेक्टर है इसका नाम सी एट पॉइंट टू रखा गया है। इसके बाद में एक और कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल किया गया है जिसका नाम सी एट पॉइंट थ्री रखा गया है। दोस्तों आपको ये तो मालूम होगा कि स्टार डेल्टा स्टार्टर में तीन कॉन्टेक्टर इस्तेमाल किया जाता है, मेन कॉन्टेक्टर, स्टार कॉन्टेक्टर और डेल्टा कॉन्टेक्टर। तो इसके हिसाब से यहाँ पे जो हमारा ये वाला कॉन्टेक्टर है ये हमारा मेन कॉन्टेक्टर हो जाएगा, क्योंकि पावर सप्लाई सीधे यहाँ से फ्लो होते हुए मोटर में चली जाएगी। और ये वाला कॉन्टेक्टर हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से पावर सप्लाई जाएगा और रिटर्न में यहाँ से आके दूसरे फेस में चली जाएगी। और इसके बाद में ये जो कॉन्टेक्टर है वो स्टार कॉन्टेक्टर है। दोस्तों आपको ये तो मालूम होगा कि स्टार कॉन्टेक्टर में हम क्या करते हैं कि जो ऊपर वाला टर्मिनल होता है उसको आपस में शॉर्ट कर देते हैं, जिससे क्या होता है स्टार कनेक्शन बन जाता है। दोस्तों यहाँ पे मेंशन भी किया गया है कि कौन सा कॉन्टेक्टर कौन सा है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसका नाम सी एट पॉइंट वन है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, ये जो हमारा कंट्रोल वायरिंग है इसमें आप यहाँ पे देख सकते हो सी एट पॉइंट वन यहाँ पे लिखा गया है। इसके नीचे में लिखा गया है मैन, यानी कि सी एट पॉइंट वन जो कॉन्टेक्टर है वो मैन कॉन्टेक्टर है। उसके बाद में C eight point two delta contactor और C eight point three star contactor है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है इसके नीचे में एक ओवरलोड रिले लगाया गया है। ये ओवरलोड रिले का सिंबल है। दोस्तों ये जो ओवरलोड रिले है इसका नाम ओ एल एट पॉइंट वन रखा गया है। अब ये जो ओवरलोड रिले है वो एम एन टू है और इसका जो रिले सेटिंग का रेंज है वो नौ से लेके पंद्रह एम्पियर तक है। यानी कि ये जो हमारा ओवरलोड रिले है इसमें हम 9 से लेके 15 एम्पियर तक करंट को सेट कर सकते हैं। इसके बाद में जो पावर सप्लाई जाती है वो एक टीबी में चली जाती है। टीबी का मतलब टर्मिनल बॉक्स होता है। टर्मिनल बॉक्स में चली जाएगी और वहाँ से हम केबल के माध्यम से हमारा जो पावर केबल होता है उसको ले जाके मोटर के साथ कनेक्शन कर देते हैं। अब जो हमारा मोटर है उसमें दो केबल कनेक्ट होता है, एक तो इनकमिंग पावर सप्लाई के लिए, दूसरा रिटर्न के लिए। अब जो रिटर्न में जाएगी केबल उसको ले जाके चार पाँच छः नंबर टीवी पे कनेक्ट कर दिया जाएगा और चार पाँच छः टीवी से हम क्या करते हैं, पावर सप्लाई को कॉन्टेक्टर में दे के हम कनेक्शन को कंप्लीट कर देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो हमारा पावर वायरिंग था वो कंप्लीट हो गया। अब आते हैं हम कंट्रोल वायरिंग पे। दोस्तों ये जो Pdf file है MCC panel का, यदि आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों उसको डाउनलोड करने के लिए आपको थोड़ा सा चार्जेस देना पड़ेगा। दोस्तों यदि आपने मेरे चैनल का मेंबरशिप को ज्वाइन किया है तो आपके लिए मैं कम्युनिटी टैब में इस वीडियो का जो Pdf file है उसका लिंक दे दूँगा, आप वहाँ पर क्लिक करके इस लिंक के द्वारा Pdf file download कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों कंट्रोल सप्लाई का जो वायरिंग होता है उसको हम हमेशा दो लाइनों के बीच में ड्रॉ करते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई। अब दोस्तों देखिएगा, यदि आपको यहाँ पे ये मालूम करना है कि ये जो फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई है वो कहाँ से आया है, तो यहाँ पे लोकेशन लिखा गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये जो दो लोकेशन है इसमें जो पहला दो डिजिट है वो ये बताता है कि पेज नंबर कौन सा है, उसके बाद में सेकंड दो डिजिट ये बताता है कि लोकेशन क्या है। चलिए दोस्तों ये जो लोकेशन लिखा गया वो कहाँ पर है उसको देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा है zero seven slash twenty five. तो चलते हैं पेज नंबर सेवन पे। ये हमारा पेज नंबर सेवन है, आप यहाँ पे देख सकते हो। आप ट्वेंटी फाइव लोकेशन पे आएंगे तो आप देख सकते हो ये हमारा ट्वेंटी फाइव लोकेशन है। दोस्तों इसके नीचे में जब हम देखेंगे तो यहाँ पे हमें फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई तो मिल गया, लेकिन यहाँ पे एंड नहीं हो रहा, एंड यहाँ पे हो रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है। जो हमारा लोकेशन यहाँ पे लिखा गया है ये 25 नहीं रहेगा, यहाँ पे रहेगा 38। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो हमारा फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई था वो अगले पेज पे चला जाता है, यानी कि यहाँ पे आ जाता है। अब ये जो हमारा फेज सप्लाई है इसमें हमने एक एमसीबी को कनेक्ट कर दिया। अब ये जो हमारा एमसीबी है वो दो एम्पियर का है और ये सिंगल पोल का एमसीबी है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे जो एमसीबी इस्तेमाल किया गया है उसका नाम क्यू एट पॉइंट टू रखा गया है। अब इस एमसीबी के नीचे से दो वायर को कनेक्ट किया गया है। एक वायर को ले जाके जो हमारा ओवरलोड रिले होता है उसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है उसको पावर सप्लाई दे दिया गया है। ओवरलोड रिले हमारा ये वाला हो गया, ये वाली। दोस्तों यहाँ पे मुझे कैसे मालूम चला कि ये जो सिंबल है वो ओवरलोड रिले का है, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे इस कॉन्टैक्ट का नाम लिखा गया है ओ एल एट पॉइंट वन। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो हमारा ओवरलोड रिले है उसका नाम भी ओ एल पॉइंट वन है। इसका मतलब ये है कि ये जो हमारा ओवरलोड रिले है इसका एनओ कॉन्टैक्ट यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। अब इस एनओ कॉन्टैक्ट के आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके एक इंडिकेशन लैंप को कनेक्ट कर दिया गया है। अब ये जो इंडिकेशन लैंप है वो ट्रिप इंडिकेशन लैंप हो जाएगा, क्योंकि ये जो हमारा ओवरलोड रिले है यदि ये ट्रिप होता है तो इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनसी बनेगा और एनसी बनने पे पावर सप्लाई को आगे फ्लो करा के पावर सप्लाई इंडिकेशन लैंप को दे देगा, जिससे क्या होगा हमारा जो इंडिकेशन लैंप है वो ग्लो कर देगा। अब ये जो इंडिकेशन लैंप है इसको न्यूट्रल सप्लाई भी चाहिए, तो इसको न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए यहाँ से वायर को कनेक्ट करके इसको न्यूट्रल सप्लाई दे दिया गया है। अब दोस्तों देखिएगा ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से जो दूसरा वायर गया था वो ओवरलोड रिले का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसमें चली जाती है। दोस्तों जो हमारा ओवरलोड रिले होता है उसका जो 95 और 96 नंबर का टर्मिनल होता है वो एनसी कॉन्टैक्ट होता है और 97 और 98 नंबर का टर्मिनल एनओ कॉन्टैक्ट होता है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिएगा यहाँ पे जो ओवरलोड रिले है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके एक टीवी में कनेक्शन किया गया है जिसका टीवी नंबर सेवन है। अब ये जो टीवी है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके जो हमारा स्टॉप पुश बटन है रिमोटली, यानी कि मोटर के पास में जो स्टॉप पुश बटन लगाया गया है उसको पावर सप्लाई दे दिया गया है। अब ये जो स्टॉप पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो टीवी है जीरो एट नंबर का उसमें कनेक्शन कर दिया गया है। अब ये जो टीवी है इसमें से वायर को कनेक्ट करके ले जाके हमारे जो पैनल में स्टॉप पुश बटन है उसको इनपुट पावर सप्लाई दे दिया गया है। अब ये जो स्टॉप पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके दो अलग अलग स्टार्ट पुश बटन को पावर सप्लाई दिया गया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो स्टार्ट पुश बटन है हमारा लोकल के लिए है और ये रिमोट के लिए है। लोकल के लिए पावर सप्लाई डायरेक्ट दे दिया गया है और रिमोट में जो पावर सप्लाई जाती है उसको एक टीवी के द्वारा पावर सप्लाई लेके जाते हैं। तो दोस्तों ये जो हमारा रिमोट वाले स्टार्ट पुश बटन है उसमें पावर सप्लाई ले जाने के लिए टीवी नंबर नाइन और टीवी नंबर टेन का उपयोग किया गया है। टीवी नंबर नाइन से पावर सप्लाई जाती है और रिटर्न में टीवी नंबर टेन पे चली आती है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में यहाँ पे एक एनो कॉन्टैक्ट का और इस्तेमाल किया गया है। अब ये जो एनो कॉन्टैक्ट है वो किसका है यदि आपको पता करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे नाम लिखा है सी एट पॉइंट वन। जैसे कि आपको मैंने बताया था कि जो हमारा मेन कॉन्टैक्टर है उसका नाम सी एट पॉइंट वन है। तो इस कॉन्टैक्टर का जो एनो कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है। यानी कि जैसे ही हमारा मेन कॉन्टैक्टर ऑन होती है तो उसका जो एनो कॉन्टैक्ट है वो एनसी बन जाएगा और एनसी बनने पे क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए आगे फ्लो करेगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ से जो पावर सप्लाई आती है वो सीधे ही एक टाइमर में चली जाती है। अब ये जो टाइमर है इसका नाम टी एट पॉइंट वन रखा गया है। अब इस टाइमर में पावर सप्लाई डायरेक्ट नहीं जाएगा, इसके बीच में एक इंटरलॉकिंग का भी इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल किया गया है और ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो सी एट पॉइंट टू कॉन्टैक्टर का है। यानी कि हमारा जो डेल्टा कॉन्टैक्टर है इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको टाइमर के सीरीज में कनेक्शन कर दिया गया है। अब ये जो टाइमर है हमारा इसका सिंबल यहाँ पे दिखाया गया है, यानी कि इस टाइमर में एनसी कॉन्टैक्ट और एनओ कॉन्टैक्ट है। अब ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इस टाइमर का, उसका इस्तेमाल पेज नंबर एट और तेईस नंबर लोकेशन पे किया गया है। इसी प्रकार से एक और एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल पेज नंबर एट और थर्टी डी लोकेशन पे किया गया है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो पेज नंबर एट तो हमारा ऑलरेडी ओपन है और ये लोकेशन हो गया ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री के नीचे जब हम आएंगे तो यहाँ पे हम देखेंगे कि एक टाइमर का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों ये जो सिंबल है वो टाइमर का जो एनओ कॉन्टैक्ट होता है उसका सिंबल होता है। अब ये जो टाइमर का एनओ कॉन्टैक्ट है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके एक एनसी कॉन्टैक्ट को पावर सप्लाई दिया गया है। अब ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो सी एट पॉइंट टू कॉन्टैक्टर का है। सी एट पॉइंट टू कॉन्टैक्टर हमारा डेल्टा कॉन्टैक्टर है, यानी कि ये जो हमारा डेल्टा कॉन्टैक्टर है इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल स्टार कॉन्टैक्टर के सीरीज में किया गया है, यानी कि यहाँ पे इंटरलॉकिंग किया गया है। यदि हमारा डेल्टा कॉन्टैक्टर ऑन रहेगा तो ये वाला जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो ओपन हो जाएगा और इसके ओपन होने से पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा और जो हमारा स्टार कॉन्टैक्टर है वो ऑन नहीं हो पाएगा, यानी कि यहाँ पे इंटरलॉकिंग किया गया है। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके सीधे ही हमारा जो कॉन्टैक्टर है उसको पावर सप्लाई दे दिया गया है। दोस्तों यहाँ पे नीचे में इसका सिंबल भी देख सकते हैं, यानी कि ये जो स्टार कॉन्टैक्टर है इसका जो कॉन्टैक्ट है एनसी कॉन्टैक्ट और एनओ कॉन्टैक्ट, उसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ पे किया गया है उसके बारे में बताया गया है। जैसे कि आप देख सकते हो एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल पेज नंबर एट और थर्टी लोकेशन पे किया गया है और एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल पेज नंबर एट और ट्वेंटी फाइव लोकेशन पे किया गया है। चलिए अब आते हैं यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे जो एनओ कॉन्टैक्ट आप देख रहे हैं वो हमारे सी एट पॉइंट थ्री कॉन्टैक्टर का है, यानी कि स्टार कॉन्टैक्टर का है। दोस्तों ये जो हमारा स्टार कॉन्टैक्टर है इसके चालू होने के बाद ही हमारा जो मेन कॉन्टैक्टर है वो चालू होगा। अब जैसे ही ये मेन कॉन्टैक्टर चालू होता है तो इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। जैसे हमारा मेन कॉन्टैक्टर ऑन होती है तो हमारा जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनसी बन जाएगा और एनसी बनेगा और पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए सीधे कॉन्टैक्टर में चली जाएगी, जिससे क्या होगा हमारा जो कॉन्टैक्टर है वो ऑन हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और देख सकते हैं, यहाँ पे एक इंडिकेशन लैंप लगाया गया है। यहाँ पे जो इंडिकेशन लैंप लगाया गया है इसका नाम एच एट पॉइंट टू रखा गया है और ये रन इंडिकेशन है, यानी कि जब हमारा मोटर रन करेगा तब ये इंडिकेशन लैंप ग्लो होगा। दोस्तों यहाँ पे एक सिंबल का इस्तेमाल किया गया है, ये जो सिंबल है वो एनओ कॉन्टैक्ट का है और ये टाइमर का एनओ कॉन्टैक्ट है। दोस्तों ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इसके एनसी बनने पे ही पावर सप्लाई आगे फ्लो होगा और यदि ये एनसी नहीं बनता तो पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा। अब इसको एनसी बनाने के लिए हमारा जो टाइमर है वो वर्क करता है। दोस्तों ये जो टाइमर का एनओ कॉन्टैक्ट है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से पावर सप्लाई सीधे ही एक एनसी कॉन्टैक्ट में दिए गए। ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो स्टार कॉन्टैक्टर का है। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये जो स्टार्टर बनाया गया है उसमें इंटरलॉकिंग का उपयोग किया गया है। जैसे कि आपको पता होगा कि स्टार कॉन्टैक्टर और डेल्टा कॉन्टैक्टर दोनों एक साथ चालू नहीं होना चाहिए। उसके प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे हमारा जो स्टार कॉन्टैक्टर है उसका एनसी कॉन्टैक्ट डेल्टा कॉन्टैक्टर के सीरीज में और डेल्टा कॉन्टैक्टर का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको स्टार कॉन्टैक्टर के सीरीज में कनेक्ट कर दिया गया है, जिससे फ़ायदा ये होता है कि एक टाइम पे केवल एक कॉन्टैक्टर ऑन हो पाएगा। यदि दोनों कॉन्टैक्टर ऑन करते हैं तो वह तुरंत ही बंद हो जाती है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो हमारा कंट्रोल वायरिंग और पावर वायरिंग था स्टार डेल्टा स्टार्टर का वो कंप्लीट हो गया है। चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं पेज नंबर नाइन पे। दोस्तों ये जो हमारा पेज नंबर नाइन है इसमें भी स्टार डेल्टा स्टार्टर का सर्किट डायग्राम बनाया गया है। इसको हमने अभी पढ़े तो इसको हम यहाँ पे स्किप कर देते हैं। अब दोस्तों देखिएगा ये जो हमारा पेज नंबर टेन है, पेज नंबर टेन में केवल एक पावर सर्किट को बनाया गया है। दोस्तों ये जो पावर सर्किट है उसमें यहाँ पे एक एमसीबी का इस्तेमाल किया गया है। ये जो एमसीबी है ये 63 एम्पियर का है और इस एमसीबी का नाम क्यू टेन वन रखा गया है। दोस्तों ये जो स्टार्टर है इसमें केवल लाइटिंग या फिर किसी प्रकार का पावर सप्लाई देने के लिए इस्तेमाल किया गया है, इसमें किसी प्रकार का स्टार्टर नहीं बनाया गया है। सिंपल कनेक्शन है, आप इसको आसानी से समझ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों देखिएगा ये जो हमारा पेज नंबर 11 है इसमें भी सेम चीज़ है। अब आते हैं दोस्तों पेज नंबर 12 पे। दोस्तों ये जो हमारा पेज नंबर 12 है इसमें टर्मिनल डायग्राम बनाया गया है। दोस्तों टर्मिनल डायग्राम का मतलब ये है कि यहाँ पे जो हमारा टीवी होता है उसमें कौन सा वायर कहाँ पे कनेक्ट है उसके बारे में बताया गया है। जैसे कि मैंने आपको अभी बता रहा था कि जो हमारा स्टार डेल्टा स्टार्टर का सर्किट है उसमें टीवी का कनेक्शन किया गया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा मोटर है उसका जो केबल है उसको एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार, पाँच, छः नंबर टीवी पे कनेक्शन किया गया है। तो यहाँ पे जो हमारा टीवी है उसमें कौन सा वायर कनेक्ट है उसके बारे में यहाँ पे अलग से बताया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा टर्मिनल डायग्राम है उसको एक बार पढ़ लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे अलग-अलग टीवी आपको दिखाया गया है, जैसे कि आप देख सकते हो ये जो टीवी है वो एक्स सिक्स है, ये एक्स सेवन, ये वाला एक्स एट, ठीक है। दोस्तों ये जो हमारा एक्स सिक्स टर्मिनल बॉक्स है इसमें सात अलग-अलग टीवी लगाया गया है। अब इन सातों टीवी में अलग-अलग वायर कनेक्ट किया गया है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो। तो दोस्तों जो हमारा पेज नंबर सिक्स है उस पेज नंबर सिक्स में जो ड्राइंग इस्तेमाल किया गया है उसका जो टीवी है उसका डायग्राम यहाँ पे दिखाया गया है। अब ये जो हमारा पेज नंबर सिक्स था उसमें कुछ वायर में टैग नंबर लिखा गया था, जैसे कि A one zero seven, A one zero eight, A one zero nine, उन सभी वायर का जो टीवी का कनेक्शन है उसको यहाँ पे बताया गया है। इसी प्रकार से अलग-अलग टीवी का कनेक्शन बताया गया है। तो चलिए दोस्तों इसको भी हम स्किप कर देते हैं। अब आते हैं दोस्तों हम पेज नंबर थर्टीन पे। दोस्तों ये जो हमारा पेज नंबर थर्टीन है इसमें आपको जी ए डायग्राम बताया गया है, यानी कि जनरल अरेंजमेंट बताया गया है। जनरल अरेंजमेंट का मतलब ये होता है दोस्तों यहाँ पे जो हमारा पैनल है उसमें कहाँ पर क्या लगाया गया है उसके बारे में आपको अलग से बता दिया गया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा पैनल है, पैनल में जो हमारा पैनल नंबर वन है उसमें इनकमर लगाया गया है जो कि 500 एम्पेयर का है और ये थ्री पोल का है। अब इस पैनल में एक एमसीसीबी को लगाया गया है, ठीक है। उसके बाद में ये जो फीडर नंबर थ्री है इसमें 11 किलोवाट के मोटर के लिए स्टार डेल्टा स्टार्टर बनाया गया है। इसके बाद में यहाँ पे फीडर नंबर फोर में 15 किलोवाट मोटर के लिए स्टार डेल्टा स्टार्टर बनाया गया है। उसके बाद में फीडर नंबर वन पे 5 किलोवाट का जो मोटर है उसके लिए ड्यूअल स्टार्टर बनाया गया है। इसी प्रकार से अलग-अलग चीज़ें बनाया गया है। उसके बाद में यहाँ पे आपको एक बस बार चैम्बर दिखाया गया है। इसी में बस बार होती है जो कि हमारे हर एक फीडर को पावर सप्लाई देता है। और यहाँ पे कुछ स्पेयर फीडर हैं जिसके बारे में आपको सब कुछ बता दिया गया है, ठीक है। बस आपको यहाँ पे ये समझना है कि जो जी ए डायग्राम होता है उसमें ये बताया जाता है कि आपका जो फीडर है उसमें कहाँ पर क्या लगाया गया है उसके बारे में बताया जाता है, ठीक है दोस्तों।
अब आते हैं दोस्तों पेज नंबर 14 पे। दोस्तों ये जो पेज नंबर 14 है इसमें जीए डायग्राम बताया गया है इंटरनल वाली, यानी कि जो हमारा पैनल है उसके अंदर में क्या-क्या इक्विपमेंट को कनेक्ट किया गया है उसके बारे में बताया गया है। जैसे कि आपको मैंने यहाँ पर बताया था कि बाहर में क्या-क्या लगाया गया है, indication lamp, ammeter, S F U, उसी प्रकार से अंदर में कॉन्टेक्टर, टाइमर जो लगा होता है उसके बारे में बताया गया है कि कहाँ पे क्या लगाया जाता है। दोस्तों ये जो ड्राइंग है उसको आप आसानी से समझ सकते हैं, इसके बारे में आपको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करता हूँ, ठीक है दोस्तों। अब आते हैं दोस्तों पेज नंबर 15 पे। दोस्तों पेज नंबर 15 में क्या-क्या इक्विपमेंट कनेक्ट किया गया है और कितने कितने मटेरियल लगेंगे, कौन से कंपनी के, उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। तो दोस्तों इसको हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों यदि आप इस वीडियो का Pdf file download करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों उसके लिए आपको थोड़ा सा चार्जेस पे करना पड़ेगा, ये चार्जेस केवल मुझे सपोर्ट करने के लिए है। I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।